Jai hind dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस video में हम भारत के प्रमुख मंदिर कवर करेंगे। ये मंदिर आपके एग्जाम्स में घुमा फिरा कर पूछे जाते हैं। दोस्तों आज की इस video में हम 20 प्लस मंदिर कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, अक्षरधाम मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन हैं आपके, option A Kolkata, option B Bangalore, option C Lucknow and option D New Delhi. तो अक्षरधाम मंदिर स्थित है दोस्तों नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, केदारनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके, option A Rajasthan, option B Andhra Pradesh, option C Uttarakhand and option D इनमें से कोई नहीं। तो केदारनाथ मंदिर दोस्तों स्थित है उत्तराखंड में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा option C Uttarakhand. Question number three है, सिद्धि विनायक मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन हैं Mumbai, option B Kolkata, option C Patna and option D है आपका दिल्ली। तो दोस्तों सिद्धि विनायक मंदिर स्थित है मुंबई में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा option A Mumbai. Question number four है आपका, गंगोत्री मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके, option A Karnataka, option B Tamil Nadu, option C Uttarakhand and option D है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी उत्तराखंड। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, काशी विश्वनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन हैं option A Varanasi, option B Mathura, option C Kanpur and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों काशी विश्वनाथ मंदिर स्थित है दोस्तों यहाँ पर आपका वाराणसी में। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही answer option A Varanasi. Video में आगे चलने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों एक बात आपको और बताते चलते हैं यहाँ पे कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इसको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए कोणार्क में, ऑप्शन बी देहरादून में, option C Jammu and Kashmir में एंड ऑप्शन डी दिल्ली में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है कोणार्क। जी हाँ दोस्तों, सूर्य मंदिर जो है वो कोणार्क में स्थित है और कोणार्क उड़ीसा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके, option A Gwalior, option B Patna, option C Ranikhet and option D है आपका अमृतसर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी अमृतसर।
क्वेश्चन नंबर एट है, जगन्नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं Orissa, option B Sikkim, option C Uttarakhand and option D है आपका हिमालय। सॉरी यहाँ पर दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए ओडिशा। ओडिशा में दोस्तों जगन्नाथ मंदिर पुरी में स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके option A Agra Uttar Pradesh, option B Shimla Himachal Pradesh, option C Junagadh Gujarat में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सोमनाथ मंदिर जो स्थित है वो है आपका गुजरात में। गुजरात के जूनागढ़ में सोमनाथ मंदिर आपका स्थित है। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, तिरुपति मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके option A Chittoor, option B Puri, option C Ahmedabad and option D है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो आपका तिरुपति मंदिर है, तिरुपति बालाजी मंदिर जिसको बोलते हैं, ये स्थित है दोस्तों आंध्र प्रदेश के चित्तूर में, ठीक है। तो दोस्तों ये थे दस मंदिर जो कि मैंने आपको बताया। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के दस मंदिर और लेकर आएंगे। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, जिससे जैसे ही मैं इस वीडियो का पार्ट टू लेकर आऊँ आपके सामने उसकी नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।